अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हम शुरू करने जा रहे हैं नया टॉपिक यूनिट नंबर 3 का, और वो है changing any character. So changing any character का मतलब ये है कि कहानियों में डिफरेंट कैरेक्टर्स मौजूद होते हैं। आ, वो कैरेक्टर्स जो हैं उनके डिफरेंट किस्म के पर्सनालिटी ट्रेट्स होते हैं, उनके डिफरेंट किस्म के वैल्यूज़ होती हैं और उनके डिफरेंट किस्म के अकायद होते हैं। सो, आ, अगर हम किसी कैरेक्टर को कहानी में चेंज करना चाहते हैं तो एक्चुअली हम उस कैरेक्टर को चेंज नहीं करते, हम उसके ट्रेट्स को चेंज करते हैं। और वो ट्रेट्स क्या हैं, उसके बेसिक वो ट्रेट्स हैं जिनको हम कहते हैं Character Traits. तो let's see कि वो होते क्या हैं और हम उन्हें कैसे चेंज कर सकते हैं। पहले चेंज करने से पहले we need to understand कि वो क्या है। Character Traits का मतलब ये है जिस पे हम लोगों की ग्रुपिंग करते हैं अकॉर्डिंग टू their traits. वो क्वालिटीज़ जिससे या तो उनको फ़ायदा होता है या जिसकी वजह से उनको नुकसान होता है। जब हम वेरियस किस्म की Character Traits को समझते हैं या हम बच्चों को समझाते हैं कि ये Character Traits होती हैं, तो बच्चों को पता चल जाता है कि कोई भी शख्स कोई काम क्यों करता है, क्योंकि उसकी कोर वैल्यू होती है, वो उस काम को बेहतर समझता है। वैल्यू देने का मतलब ये है कि वो इसे वैल्यू दे रहा है, बाकी चीज़ों को वैल्यू नहीं दे रहा। या उसके बिलीव्स क्या हैं, उसके मोरल क्या हैं, आ, इन या हमारे बिलीव्स, हमारे मोरल्स या हमारी वैल्यूज़ क्या हैं। डेफिनेटली जब ये चीज़ें हम समझते हैं तो इससे हमारे अपने एक्शन पे हमारा अपना कंट्रोल बेहतर होता जाता है और बढ़ता चला जाता है। क्या है Character Traits? हमारे सामने बहुत से लिखे हुए हैं, इसमें से हम दो चार पढ़ते हैं और फिर हम आगे बढ़ सकते हैं। तो जब हम किसी शख्स के कैरेक्टर की बात करते हैं, Character Traits की बात करते हैं, तो हम सोचते हैं कि या वो बहादुर होगा, स्ट्रांग होगा, मजबूत होगा, करेजियस होगा, बेखौफ होगा, या बहुत ही चार्मिंग है, बहुत ही हंसी मजाक करने वाला है, ईमानदार है, या बहुत ही कंपोज पर्सनैलिटी है, हमदर्द है, आ, या बहुत ही मज़ाहिया है, आ, उसके साथ बैठ के खूब हंसी आती है, बड़ा एनर्जेटिक है, बहुत काम कर लेता है, बड़ा जॉयफुल है, बहुत मशहूर है, और जहाँ बैठता है लोग उसके फ़ैन हो जाते हैं। वेरी सिंपल, उसकी जो अटायर है, उसकी गुफ्तो शुनीद है, वो बहुत सादी है, बड़ा एडवेंचरस है, बड़ा ही वो चेयरफुल है, आ, या रिलायबल है, या बहुत कॉन्फिडेंट है, या बहुत एम्बिशियस है, या दोस्ताना उसका रवैया है, या बड़ा खुश किस्म का इंसान है। ये तमाम अल्फाज जो हैं बुनियादी तौर पे Character Traits के नाम हैं, एडजेक्टिव्स हैं। अब हम यहाँ से एग्जांपल्स देख लेते हैं कि कैसे पता चले कि आप किसी को ऑनेस्ट कह रहे हैं, वो कैसे ऑनेस्ट है। So being honest is a quality of speaking the truth and refraining from intentionally deceiving or misinforming people. इसका मतलब ये है कि ऑनेस्ट बंदा वो होता है जो कि सच बोलता है, चाहे कितनी ही मुश्किल सिनेरियो क्यों ना हो जाए।
और वो लोगों को धोखा नहीं देता। सो, ये वो क्वालिटी है जो किसी के ईमानदार होने के लिए ज़रूरी है। अब एम्पथी क्या क्वालिटी है, ये क्या ट्रेट है? एम्पथी वो ट्रेट है जिसके अंदर आप दूसरों के जज्बात समझ सकते हैं और दूसरों की सिचुएशन में अपने आप को रख के उनकी तकलीफ़ का अंदाज़ा लगा सकते हैं और उनके साथ अच्छा सलूक कर सकते हैं। अब ये जो हमारे Character Traits हैं, बुनियादी तौर पे ये इसलिए डिफरेंट होते हैं हम सब में क्योंकि हम सब के सब एक डिफरेंट किस्म का वैल्यू सेट रखते हैं। आ, हमारे डिफरेंट मोरल्स और बिलीव होते हैं और ये वो फैक्टर्स हैं जिसकी वजह से हमारी शनाख्त बनती है, हमारे इमोशंस बनते हैं, हम वैसे बिहेव करते हैं और हम वैसे एक्शंस जो हैं परफॉर्म करते हैं। आ, जो लोग हैं हम उन्हें इन वैल्यूज़ की वजह से पहचानते हैं और इनका इम्पैक्ट जो है वो उनकी रोज़मर्रा ज़िंदगी पे हमें नज़र आता है। सो, ये बहुत अहम है कि जब हम लोगों को समझने की कोशिश करते हैं तो बुनियादी तौर पे हम उनकी वैल्यूज़, मोरल्स और बिलीफ में समझने की कोशिश करते हैं कि अगर एक शख्स ऐसे बिहेव कर रहा है तो उसके पीछे क्या वजूहात हैं। तो हमारे जो वैल्यूज़, मोरल्स और बिलीफ हैं ये भी बहुत अहम फैक्टर हैं जो हमारे Character Traits को बनाते हैं। और करेक्टर क्वालिटी में जो इम्पॉर्टेंट चीज़ हमारे सामने आती है कि ये जब हमारी वैल्यू, मोरल, हमारी पूरी लाइफ का एक करेक्टर जो है, हमारी पर्सनैलिटी जो है, इसके ऊपर इनका बहुत बड़ा इमेज होता है। जब हम मशहूर हो जाते हैं अपनी किसी ट्रेट्स की वजह से तो आ, हमारे एक्शन प्रिडिक्टेबल होते हैं और लोग आराम से बता सकते हैं कि हम क्या करेंगे। फॉर एग्जांपल, एक शख्स बहुत जेनरस है, बहुत सखी है, तो आपके दिमाग में क्या आएगा कि उसका क्या बिहेवियर होगा? डेफिनेटली उसका बिहेवियर ये होगा कि जब कोई उससे मदद लेने आएगा तो बहुत हाई प्रोबेबिलिटी है कि वो उसकी मदद कर दे। आ, और उसकी एक्सपेक्टेशन या उसकी बिलीफ्स क्या होंगे कि जो आपसे मदद लेने आया है, आप इन रिटर्न ज़रूरी नहीं है कि आप उसे एक्सपेक्ट करें कि वो भी आपकी मदद करेगा। आ, और किस्म के मोरल्स हो सकते हैं कि अगर आपने किसी की मदद की है तो हो सकता है कि अगर वो आपके इन रिटर्न वो चीज़ें वापस ना कर सके तो आप में माफ़ी देने के या माफ़ करने की क्वालिटीज़ ज़्यादा होंगे। तो एक करेक्टर है, उससे हम आपके मोरल्स, उसकी वैल्यू और आपकी बिलीफ भी उससे समझ सकते हैं कि वो क्या है। Character Traits को डिफ़ाइन करने का एक और तरीका ये है कि हम उसको फ़िज़िकल एट्रीब्यूट में देखें और इमोशनल एट्रीब्यूट में देखें कि फ़िज़िकली हम कैसे दिखते हैं और जज्बाती तौर पे हम कौन से इंसान हैं। तो सबसे अहम चीज़ जो हमें यहाँ से शुरू करनी है कि Character Traits आपकी पर्सनैलिटी का एक डिफाइनिंग फैक्टर है। अब ये पर्सनैलिटी बनती कैसे है, इसके लिए हमें समझना पड़ता है कि हमारा बैकग्राउंड क्या है, हम किस इलाके से ताल्लुक़ रखते हैं, हमारा मज़हब क्या है, हमारे अकायद क्या हैं, आ, हमारी ज़बान क्या है, हम किस चीज़ को वैल्यू देते हैं, किस चीज़ को नहीं वैल्यू देते। डेफिनेटली इन चीज़ों के बदल जाने से कैरेक्टर भी बदल जाता है। और कैरेक्टर कैसे बदल सकता है? आपकी फ़िज़िकल अपीयरेंस से। आ, क्या आप बहुत मजबूत दिखते हैं, क्या आप बहुत लंबे दिखते हैं, क्या आप बहुत लागिर और बीमार दिखते हैं, तो डेफिनेटली आपकी Character Trait आपकी फ़िज़िकल अपीयरेंस से भी बदल जाती है।
और आपके जज्बात की इंटेंसिटी से भी बदल जाती है। कोई शख्स गुस्से का कितना तेज़ है, कोई कितना हम्बल है, कोई कितना इम्पल्सिव है, आ, कोई कितनी जल्दी हर चीज़ में एक्शन ले लेता है। तो ये हमारे जज्बात हैं और ये भी हमारे Character Traits को डिफ़ाइन करते हैं।